नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel में। शिक्षक नियोजन कहाँ जुलाई में और कहाँ अगस्त में होगी कांउंसलिंग, आज होगा तय। जी हाँ, आज शिक्षा विभाग की तरफ से एक लेटर निकाला जाएगा, या जो कहिए जो जिला शिक्षा विभाग है उनके तरफ से लेटर निकाला जाएगा और बताया जाएगा, क्योंकि कल मीटिंग रखा गया था और उसी मीटिंग में तय किया गया था कि कैसे कांउंसलिंग करवाना है। तो आज शाम तक या कभी भी तय हो सकता है कि कौन-कौन से ज़िले में कौन-कौन से नियोजन इकाई के काउंसलिंग होगा या नहीं होगा, माने अगस्त में होगा या जुलाई में होगा, किसका होगा, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी कंफ्यूज हैं कि हम कहाँ काउंसलिंग करवाने जाए, उसका लिस्ट अभी तक जारी नहीं किया गया। तो हम आपको बता दें कि जल्द ही उसका लिस्ट भी आएगा। अब देख सकते हैं, प्राथमिक शिक्षकों के नब्बे हज़ार सात सौ से अधिक पदों पर नियोजन कराने जा रही नौ हज़ार से अधिक नियोजन इकाइयों में से कहाँ जुलाई में और कहाँ अगस्त में घोषित तिथियों पर काउंसलिंग होगी, इसकी स्थिति 24 घंटे में साफ हो जाएगी। जी हाँ, 24 घंटे में आपको साफ पता चल जाएगा कि कहाँ काउंसलिंग होगा और कहाँ नहीं। सोमवार को शिक्षा विभाग के अधिकारियों ने सभी डीओ से वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए जानकारी ली कि किन नियोजन इकाइयों में दिव्यांगों ने आवेदन किए हैं और कितनी नियोजन इकाइयों में आवेदन नहीं किए हैं। सूत्रों के मुताबिक हाल ही में शिक्षा विभाग ने दो काउंसलिंग शेड्यूल जारी किए थे। एक शेड्यूल उन नियोजन इकाइयों के लिए था जहां दिव्यांग अभ्यर्थियों ने आवेदन नहीं किए हैं और दूसरा शेड्यूल उन नियोजन इकाइयों के लिए था जहां दिव्यांग अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हैं। बाकी के पंद्रह पेज पे पंद्रह पेज है नहीं। पटना की दो सौ चौंतीस पंचायतों में अगले माह काउंसलिंग, नगर निगम में अगस्त में। जी हाँ, आप देख सकते हैं कि पटना जिले का अपडेट आ गया है कि पटना की दो सौ चौंतीस पंचायतों में अगले माह काउंसलिंग यानी कि अगस्त में, नगर निगम में भी अगस्त में ही होगा काउंसलिंग। पटना जिले में दो सौ बावन पंचायतों में दो सौ चौंतीस में जुलाई में काउंसलिंग होगी, यानी कि दो सौ बावन में से दो सौ चौंतीस में पंचायतों में काउंसलिंग जुलाई में होगी। अशेष पंचायतों में दिव्यांगों ने आवेदन दिए हैं, इसलिए वहाँ अगस्त में काउंसलिंग होगी। तेईस प्रखंडों में से तेरह में दिव्यांगों के आवेदन आए हैं। पटना में टोटल तेईस प्रखंड हैं, जिसमें तेरह प्रखंड में दिव्यांगों के आवेदन आए हैं। लिहाजा जुलाई में केवल दस प्रखंडों में काउंसलिंग होगी। ये बात पटना की है, थोड़ा सा ध्यान से सुन लीजिएगा। अगर जुलाई में जो काउंसलिंग होगी वो सिर्फ दस प्रखंडों में होगी, शेष प्रखंडों में काउंसलिंग अगस्त में होगी। उसका नाम अभी जारी नहीं हुआ है दस प्रखंडों का, आज शाम तक इसे जारी कर दिया जाएगा। जिले की छह नगर परिषदों में केवल तीन में दिव्यांगों के आवेदन आए हैं और तीन में नहीं, इसलिए तीन में जुलाई व तीन में अगस्त के काउंसलिंग होगी। उसका डेट आ, कौन से नियोजन इकाई है नाम नहीं है, आज जारी हो जाएगा। सभी चारों नगर पंचायतों में दिव्यांगों के आवेदन नहीं आए हैं, इसलिए यहाँ जुलाई में काउंसलिंग होगी। पटना नगर निगम में दिव्यांगों के आवेदन आए हैं, इसलिए यहाँ काउंसलिंग अगस्त में होगी। तो ये सारा अपडेट हमने अपने YouTube channel के माध्यम से दिए दोस्तों। और भी कुछ अपडेट आएगा वो अपडेट हम अपने YouTube channel के माध्यम से आपको प्रोवाइड कराएंगे, क्योंकि आज शिक्षा विभाग की तरफ से बोला गया है कि कहाँ कहाँ जुला कहाँ जुलाई में काउंसलिंग होगी, कहाँ अगस्त में काउंसलिंग होगी, कहाँ दिव्यांग लोग आवेदन किए हैं और कहाँ दिव्यांग लोग आवेदन नहीं किए हैं, उसका सारा अपडेट शिक्षा विभाग के लेटर से तय किया जाएगा। और जितने भी टीचर हैं चौरानवे हज़ार शिक्षक उनको बताया जाएगा। आप परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, आपके लिए लेटर जारी करें। फर्जी प्रमाण पत्र के अभ्यर्थियों पर कसी जाएगी नकेल। जी हाँ, डीईओ व डीपीओ से मिला शिक्षकों का प्रतिनिधिमंडल। मुख्यालय ने फर्जी प्रमाण पत्र के अभ्यर्थियों की मांगी जानकारी। प्रारंभिक जांच में फर्जी पाए जाने पर प्राथमिक का आदेश। जी हाँ, पूरा अपडेट हम इस बिहार शिक्षक नियोजन बहाली को देने जा रहे हैं। और ये खबर देख सकते हैं मधुबनी से आ रही है शिक्षक नियोजन को लेकर। जिले में छठे चरण के शिक्षक नियोजन में फर्जी प्रमाण पत्र के आधार पर एक बार फिर से विभिन्न नियोजन इकाई में अभ्यर्थियों ने अपना आवेदन दाखिल किया है। जैसा कि आपको पता होना चाहिए कि चौरानवे हज़ार जो शिक्षक बहाली प्रक्रिया चल रही है उसमें फर्जियों का अंबार लगा हुआ है। कितने फर्जी इसमें शामिल है हमने बहुत बार वीडियो में बताया है, जो कि आप देखे होंगे। नियोजन इकाई को मुख्यालय से उपलब्ध कराए गए सीडी से प्रारंभिक मिलान में ही यह गड़बड़ी सामने आ रही है। यानी कि मुख्यालय से जो नियोजन इकाई का सीडी उपलब्ध कराया उसी में ही मिलाने में बहुत सारे फर्जी सामने आ रहे हैं। मुख्यालय ने सभी जिले को इस बार फर्जी प्रमाण पत्र के मामले में अधिक सतर्कता बरतने का आदेश दिया है। शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार ने सभी डीओ को ऐसे प्रमाण पत्र वाले अभ्यर्थी पर प्राथमिकी दर्ज करने का आदेश दिया है। अगर वो नियोजन में काउंसलिंग करवाने जाते हैं तो उन पर बहुत बड़ी कार्रवाई हो सकती है। वहीं नियोजन पत्र देने से पूर्व हर हाल में मेधा सूची में ऊपर आने वाले और चयनित होने वाले अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र की जांच संबंधित प्राधिकार से कराने का आदेश दिया है। यानी कि वैसे कैंडिडेट जिनका अगर सिलेक्शन हो जाता है और उनका प्रमाण पत्र जमा होने के बाद उनको वेरिफिकेशन किया जाएगा और वेरिफिकेशन होने के बाद अगर सही पाया जाता है तब उनको नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। बिना सत्यापन के किसी भी हाल में इन अभ्यर्थियों को नियोजन नियोजन पत्र नहीं देना है। विभाग का बड़ा आदेश है। डीओ मोहम्मद इम्तियाज ने बताया कि निर्देश के आलोक में सभी नियोजन इकाइयों को पत्र जारी कर दिया गया है। डीपीओ स्थापना के द्वारा नियोजन इकाई से हस्तगत कराए गए प्रमाण पत्र की जांच कराया जाएगा। डीओ और डीपीओ से मिला शिक्षकों का प्रतिनिधि मंडल, ये भी मधुबनी से ही है, देख सकते हैं। प्रमाण पत्रों की जांच के लिए वेब पोर्टल पर अपलोड शिक्षकों की सूची में गड़बड़ी के कारण प्रमाण पत्र अपलोड नहीं हो रहा है। इस समस्या को देखते हुए परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ के मधुबनी के प्रतिनिधि मंडल ने जिला शिक्षा पदाधिकारी द्वारा एवं डीपीओ स्थापना से मुलाकात कर इसका समाधान करवाने का अनुरोध किया है। जैसा कि हम आपको बता दें कि उन लोगों का भी प्रमाण पत्र अपलोड करने का आदेश दिया गया है, जो कि 20 जून से लेके 21 जुलाई तक शायद है, शायद 21 जुलाई से लेके 20 जून तक है, 20 जून से लेके 21 जुलाई तक दिया गया है। जिला अध्यक्ष विकास कुमार, जिला संयोजक रंजन कुमार ठाकुर, कार्य कार्यालय प्रभारी श्याम कुमार व मीडिया प्रभारी कपिल कुमार ने संयुक्त रूप से कहा है कि फोल्डर जमा रहने के बावजूद जिले के अधिक अधिकतर प्रखंड व पंचायत शिक्षकों के नाम वेब पोर्टल पर अपलोड कर दिया गया है। शिक्षकों की सूची अपलोड करने का कार्य भी काफ़ी लापरवाही के साथ किया गया है। उनका नाम, पिता या पति का नाम, विद्यालय का नाम, नियुक्ति की तिथि, ईपीएफ नंबर आदि में त्रुटि साफ नज़र आ रही है। तो ये सारा अपडेट हमने अपने YouTube channel के माध्यम से आपको दिया दोस्तों। और भी कुछ अपडेट आएगा तो वो अपडेट हम आपको ज़रूर देंगे। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ऐसे ही वीडियो न्यूज़ पाने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट बड़ी खबर में। धन्यवाद।